हेल्यू दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फ्यूचर ओलाइन क्लासेस में आज हम इस वीडियो में डियलेट से रिलेटेर एक बड़ा नोटिस लेकर आया हूँ मैं आपको बता दू कि काफी बच्चों ने पूछ रहे थे कि एक्जाम कब होगा एक्जाम कब होगा तो मैं आपको बता दू कि डियलेट के द्वारा जो है संभावित जो है एक डेट जारी कर दिया गया है जो कि आपका नौवंबर का डेट दिया गया है कि जो पर्थम वर् आपका एक्जाम जो है नॉम्बर में होगी यह तो कनफर्म है कि नॉम्बर में एक्जाम होना है यह तो कनफर्म है कि एक्जाम तो होना ही होना है लेकिन जो है यह संभावित डेट है भी कनफर्म रूप से जो है जारी नहीं किया गया है जो सत्र 20 से 22 वाले है उनका पर्थम वर्ष का एक्जाम होने वाला है तो जो पर्थम वर्ष का एक्जाम होने वाला है जो संभावित डेट दिया गया है वह दिया गया है 15 नॉवंबर से लेकर 22 नॉवंबर के बीच में और दुवितिय वर्ष के लिए दिया गया है 24 नॉवंबर से लेकर 27 नॉवंबर के बीच मे तो जो है आपको डेट जारी कर दिया गया है तो जिन बच्चों को नहीं पता है मैं उनको बता दू कि आज से जो है वह पढ़ना चालू कर दे क्योंकि में भी आपका जो है नॉम्बर में एक्जाम होगा ये तो कनफॉर्म है तो जो भी बच्चे पढ़ाई छोड़ दिया है वह पढ़ाई जारी कर दे क्योंकि आपके पास अब बस एक दुम्हाईने बच्चे हुए है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप हमारे चैनल को जरूर लाइक करेंगे, सेर करेंगे, सस्क्राइब करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक्यू